आज की जो रेसिपी है वो बहुत ही मज़ेदार है और बहुत ही टेस्टी है और इसमें जो भी इंग्रेडिएंट है एनी टाइम हमारे किचन में रहते ही हैं और वेजिटेबल में तो सबसे पहले आलू, जो मुझे लगता है सभी का फेवरेट होगा और हमारे घर में तो सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो हमेशा आलू की हम क्या ही सब्ज़ी बनाएँ तो आज हम बहुत ही मज़ेदार aloo ki kadhi बनाएँगे। उसके साथ bhindifry जो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार कॉम्बिनेशन है। तो बातों में टाइम वेस्ट ना करते हुए आइए पहले रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। Hello everyone, welcome back my another cooking blog. कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी परिवार स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और मैं भी एकदम बढ़िया हूँ। और यहाँ पे मैंने आलू लिए हैं, 400 ग्राम के करीब आलू है, बॉईल करके उसे मैंने कद्दूकस कर लिया है क्योंकि मार्केट में भी नए आलू आए हैं, ठंडा होने के बाद हाथों से अच्छे से मैश नहीं होते, तो इसीलिए हम कद्दूकस करेंगे तो उसमें लम्स नहीं रहेंगे, बहुत अच्छे से मैश हो जाएगा। तो वो तो आलू तो कद्दूकस कर लिया। उसके बाद यहाँ भिंडी है, भिंडी भी मैं यहाँ पे 400 ग्राम ली हूँ, इस तरह कट करके चीरा लगा कर रखेंगे हम। तो भिंडी भी रेडी हो गई है। उसके बाद पहले हम aloo ki kadhi बना लेते हैं। उसके लिए कढ़ाई में 2 चम्मच राई का तेल और उसमें 2 चम्मच बेसन ऐड की हूँ और लो फ्लेम पे भून लेंगे, मीडियम टू लो फ्लेम पे। मैंने राई का तेल लिया है, आप जो भी कुकिंग ऑयल खाते हैं आप ले सकते हैं। जब भिंडी थोड़ी सी भून जाए, एक से दो मिनट में जो है बेसन वो भून जाएगा। उसके बाद उसमें मैश आलू ऐड की हूँ और जो भी बेसिक मसाले हैं, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। तीखा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, अगर तीखा खाना है तो मिर्च पाउडर या नहीं तो हरी मिर्च जो भी आपको पसंद हो आप डालें। और अंदाजे से मैं इसमें 3 कटोरी पानी डाली हूँ। आलू को आपको बहुत देर तक भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है। पानी डालकर 10 से 15 मिनट तक इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे बॉयल होने देंगे। तब तक भिंडी का मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए यहाँ पे मैं 1 चम्मच सौंफ का पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, स्वाद अनुसार नमक और आधा चम्मच काली वाली जो मंगरेला आती है जरूर डालें, उससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक और खटाई के लिए 1 चम्मच मैं अनारदाना ऐड की हूँ और यही अनारदाना मैं aloo ki kadhi में भी डालूंगी। अगर अनारदाना ना हो तो इसकी जगह अमचूर पाउडर या चाट मसाला या इमली का पल्प आता है वो भी आप ले सकते हैं। साथ में इन मसालों में मैं 2 चम्मच राई का तेल ऐड कर रही हूँ, इससे मॉइस्चर आएगा और फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा, अच्छे से होगा। यहाँ पे बस 10 से 15 मिनट हो गए, कढ़ी बॉयल हो गई। अब हम तड़का लगा लेते हैं। इसमें तड़का लगाने के लिए 1 चम्मच जीरा, 2 सूखी वाली लाल मिर्च, आधा चम्मच हींग और 4 चम्मच घी ऐड की हूँ। आप जब भी aloo ki kadhi बनाएं तो उसमें जो तड़का है वो हमेशा घी से ही लगा है, उससे जो टेस्ट है वो बहुत ही दुगुना, बहुत ही ज़बरदस्त हो जाता है। तो घी का तड़का aloo ki kadhi में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसमें आधा चम्मच हींग और 1 चम्मच के करीब कसूरी मेथी ऐड की हूँ और 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाली हूँ। तो इसमें तड़का लगा देंगे। aloo ki kadhi में तड़का लग गया है और ऊपर से एकदम फ्रेश फ्रेश धनिया पत्ता डालना बिल्कुल ना भूलें। और ये देखिए अच्छी लग रही है ना, बहुत ही मज़ेदार कढ़ी बनती है। आप एक बार खाएंगे ना तो वीक में 2-3 बार तो आप ज़रूर से बनाएंगे, ये इतनी लाजवाब लगती है।
तो aloo kadhi तो बनके तैयार हो गई। ये देखिए, ये राइस के साथ, अगर ये राइस के साथ ज़्यादा अच्छे लगते हैं, अगर आपको पसंद हो तो आप पराठे के साथ भी खा सकते हैं गरम गरम बहुत ही बढ़िया। तो कढ़ी तो बन गए हैं, यहाँ पे हम भिंडी भी तैयार कर लेते हैं। तो जो मसाला है जो हमने बना के रखा था, इस तरह से बीच में इसे लगाएंगे। अगर आपको इस तरह मसाला लगाने का मन ना हो ना, तो आप सारे भिंडी में ना मसाले को इस तरह छींट दे, जैसे हम बेसन में सॉरी जैसे प्याज में बेसन मिलाते हैं ना, उसी तरह से आप ना ये मसाला ले लें और भिंडी में मिक्स कर दें और बस कढ़ाई में आप उससे भून लें, वो भी कर सकते हैं। तो भिंडी के लिए कढ़ाई में यहाँ पे मैं तीन चम्मच तेल ली हूँ, आधा चम्मच जीरा डाल के और इसमें मैंने भिंडी ऐड कर दिया और इसे हम मीडियम टू लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक भूनेंगे और भूनते भूनते ये देखिए इसका कलर कुछ ऐसा हो गया है। बीच में ज़रूरत पड़ेगी तो आप उसे ढक भी दीजिएगा, अगर आपको लगे कि नहीं गल रही तो ढक भी देंगे। लेकिन ये 10 से 15 मिनट में ना मीडियम टू लो फ्लेम पे बहुत ही अच्छे से भुन गई है और ये देखिए बहुत ही मज़ेदार मसालेदार भिंडी लग रही है। और भिंडी बनाते बनाते भिंडी बनाते हुए ना मेरे दिमाग में आया कि चलो रायता भी बना लेते हैं, जो aloo kadhi के साथ बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो मैं रायता बनाऊंगी लौकी का। आपने कभी बनाई है कि लौकी का रायता ट्राई किया है आप लोगों ने? तो लौकी का रायता हम जब भी बनाएंगे, जो जो फ्रंट वाला पार्ट है ना, ये आगे वाला सिरा, वो हम लेंगे, वो थोड़ा सा हार्ड होता है, बहुत ही अच्छे से घिसते भी हैं और रायता उसका बहुत ही अच्छा बनेगा। तो छिलका छिलने की ज़रूरत नहीं है, बहुत अच्छे से धो के बस हम अच्छे ग्रेट कर लेंगे। और लौकी को घिसते ही ना आप उसका प्रोसेस तुरंत से स्टार्ट करें, क्योंकि वो काले पड़ जाते हैं। तो ये देखिए लौकी तो घिस गए हैं, गर्म पानी में पहले चढ़ा दी थी क्योंकि हम इसे बॉईल करेंगे। तो खौलते हुए पानी में मैं इस घिसे हुई लौकी को ऐड करूंगी और इसे बस दो से तीन मिनट तक हम उबलने देंगे, उसके बाद निकाल लेंगे। और मैं इसे उसके बाद ठंडे पानी से धो रही हूँ क्योंकि मुझे ना जल्दी है बनाने की। मेरी बेटी है अभी वो दादी के पास खेल रही है और कब मेरे पास आ जाएगी बोलेगी गोदी मिलो पता नहीं, इसीलिए मुझे थोड़ा जल्दी है तो मैं जल्दी बना रही हूँ। अगर आपको जल्दी ना हो तो आपको ठंडे पानी से धोने की कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है, इसे ठंडा होने दें, उसके बाद उसमें दही ऐड करें, क्योंकि अगर गर्म लौकी में दही ऐड करेंगे तो फट जाएगी। तो ये ठंडी हो गई है। उसके बाद कटोरी में मैं दही ले रही हूँ, पाँच से छः चम्मच दही ले रही हूँ, अच्छे से फेंट करके उसमें जो लौकी है, उबली हुई लौकी जो अभी उबाले हैं तो वो हम ऐड करेंगे, इसमें मिला दूंगी। फ्रेश धनिया पत्ता ऐड करेंगे, कटी हुई दो हरी मिर्च ऐड करूंगी। अगर आप हरी मिर्ची नहीं खाते हैं तो स्किप कर दें, और अगर खाते हैं तो ज़रूर डालें, बहुत अच्छे फ्लेवर आते हैं उससे। आधा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, और यहाँ पे मैं एक छोटे चम्मच से एक चम्मच राई का तेल डाल रही हूँ। कच्चा राई का तेल है, फ्लेवर बहुत अच्छा आता है इससे। उसके साथ ही ये पिसी हुई सरसों है, एक चम्मच सरसों का पाउडर है, पिसा हुआ है, मेरे पास पहले से पिस कर रखी हुई थी, मैं वो ऐड की हूँ, आपको दिखा देती हूँ मैंने कौन सी वाली ली है। काली वाली है, आपके पास काली वाली पीली वाली जो भी हो आप ले सकते हैं, लेकिन एक चम्मच सरसों का पाउडर या राई का पाउडर ज़रूर डालें, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। स्वाद अनुसार नमक। और अगर आपको लग रहा है कि आप रायता भी तुरंत नहीं खाने वाले हैं, कुछ टाइम के बाद खाने वाले हैं, दो तीन घंटे बाद, तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर दें, उससे क्या होगा, जो दही है वो खट्टा नहीं होगा। तो ये देखिए लौकी का रायता बहुत ही अच्छा बन के तैयार होता है।
तो जो आज को मेरी जो लंच है वो रेडी हो गई है। राइस, उसके साथ aloo ki kadhi, bhindifry, लच्छे वाली प्याज, लौकी का रायता और पापड़ बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। अगर आपने कभी नहीं ट्राई किया है aloo ki kadhi, लौकी का रायता तो ज़रूर से बनाएं। और कैसी लगी आपको ये लंच मुझे ज़रूर बताइएगा और पसंद आए तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.